ये हमारा क्वेश्चन आज क्लास ट्वेल्व के मैथ्स का लीनी Pair of Straight line का। तो देखो क्वेश्चन क्या है, find a separate equation of line represented by following equation. और इक्वेशन दी हुई है three x square minus two root three x y minus three y square. ये जो इक्वेशन है ना, ये दो इक्वेशन को कंबाइन करके बनी है, तो वो दोनों इक्वेशन को हमको अलग करना है, बस वही इसको बोलते हैं सेपरेट इक्वेशन। ठीक है, अब ये इक्वेशन जो है ये आपके क्वाड्रेटिक फॉर्म में है, तो इसको पहले क्या करो, ये जो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के साथ जो नंबर है इन दोनों को मल्टीप्लाई करो। यहाँ पर थ्री है मल्टीप्लाई और यहाँ पर माइनस थ्री है, साइन भी ध्यान रखना है, तो आपको मिल जाएगा माइनस नाइन। क्या मिल जाएगा, माइनस नाइन। अब आपको दो ऐसे नंबर चाहिए, दो ऐसे नंबर चाहिए जिसको आप मल्टीप्लाई करो तो माइनस नाइन आए, और उन्हीं दोनों को प्लस या माइनस जो भी करो तो टू रूट थ्री आंसर आना चाहिए बीच वाला। तो अगर मैं यहाँ पर अब रूट थ्री है तो रूट थ्री वाला आपको ज़्यादातर यूज़ होगा, रूट थ्री वाला। अगर आप root three multiply root three करेंगे तो आंसर आएगा थ्री मल्टीप्लाई में, मेरे को अपने को नाइन चाहिए और यहाँ माइनस टू रूट थ्री चाहिए, तो मैं यहाँ पर ले लूँगा थ्री रूट थ्री और सिर्फ रूट थ्री, रूट थ्री बोले तो one root three, three root three और वन रूट थ्री, इन दोनों को अगर तुम मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन आएगा, लेकिन आपको माइनस चाहिए, तो माइनस जब चाहिए उसके लिए कोई भी एक नंबर ये या तो ये माइनस में होना चाहिए। अब ये थ्री रूट थ्री माइनस में आएगा या रूट थ्री माइनस में आएगा, ये कौन डिसाइड करेगा, ये वो नंबर। ये नंबर क्या है, माइनस में, इसलिए बड़ा वाला क्या है, बड़ा वाले नंबर को माइनस करो। यहाँ पर अगर प्लस रहता तो बड़े वाले नंबर को प्लस पे रखते, ठीक है। अब आप देखो three root three multiply by root three करूँगा अगर मैं, देखो root three multiply by root three क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। रूट के अंदर अगर सेम नंबर उन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो रूट हटा देना और वो नंबर को लिख लेना, मल्टीप्लाई ये वाला थ्री तो आपका आएगा नाइन और ये माइनस माइनस नाइन आ रहा है। और अगर इनको माइनस प्लस करूँगा, minus three root three plus one root three, तो आपको आंसर आएगा माइनस टू रूट थ्री, ये वाला। तो हमको दो नंबर मिल गए। अब उसको यहाँ पर सॉल्व करो, देखो इसको कैसे लिखते हैं, three x square minus two root three x y को यहाँ पर लिखेंगे minus three root three x y और ये आएगा plus root three x y, और फिर बचा हुआ minus three y square equal to zero. बस ये वाले नंबर को हमने दो में सेपरेट कर दिए, दो दो चीज़ में स्प्लिट कर दिए, दो नंबर में। अब देखो इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, ठीक है, ये आपको देखना है, ये आपको देखना है इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है और इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ देखोगे सिर्फ वाई कॉमन है, तो ये यहाँ पर आपको क्या चेंज करना है मैं आपको बता देता हूँ। Three x square Minus three root three x y वैसा का वैसा plus root three x y. अब देखो रूट एक्स को अगर रूट एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा एक्स, तो इसी हिसाब से रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आएगा थ्री। तो यहाँ पर थ्री है, थ्री की जगह पर मैं लिख सकता हूँ ना root three multiply by root three, तो root three multiply by root three बीच में multiply y square equal to zero. अब आप देखो इन दोनों में कॉमन क्या है, ये दोनों नंबर में कॉमन क्या है, यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री है, थ्री बाहर निकाल दो। और एक और चीज़ है, यहाँ पे एक्स है, यहाँ भी एक्स है, तो एक्स बाहर निकाल दो, एक एक्स बाहर निकाल दिया। अब पहले वाले नंबर में से थ्री बाहर निकल गया, एक एक्स बाहर निकल गया, बचा क्या एक एक्स, उसके बाद माइनस, उसके बाद थ्री तो बाहर निकल गया यहाँ से भी, यहाँ से थ्री और एक्स निकला, बचा रूट थ्री वाई, ठीक है, प्लस इन दोनों में कॉमन क्या है, इसमें root three root three common है और वाई और वाई कॉमन है, तो रूट थ्री वाई बाहर निकाल लो, बचेगा क्या अंदर, यहाँ से रूट थ्री गया, यहाँ वाई गया, बचा एक्स माइनस रूट थ्री और वाई गया, बचेगा रूट थ्री, दो वाई था, एक वाई गया तो एक वाई बचेगा अभी भी। तो आपके पास देखो ये वाली, ये वाली ब्रैकेट और ये वाली ब्रैकेट सेम है, तो आपका आएगा x minus root three y ये ब्रैकेट में, ठीक है, और दूसरी वाली ब्रैकेट बनेगी three x plus root three y. तो ये दो सेपरेट इक्वेशन आपकी बन गई है, उन दोनों को मैं सेपरेट लिख लेता हूँ, x three x minus root three y equal to zero, three x plus root three y equal to zero. ये दो सेपरेट इक्वेशन आपको फाइंड आउट हो गई है।